जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है Akash maurya और आप सभी लोग का आपके अपने channel all QP Study पर बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, CRPF paramedical staff का आप लोगों का एग्जाम डेट चेंज हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों का CRPF paramedical staff का जो है एग्ज़ाम डेट चेंज हो चुका है। अभी तक आप लोग पूछ रहे थे कि सर हमारा जो है पीटी और पीएसटी का Admit card आएगा, मैं उसी के बारे में इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर रहा था, बट यहाँ पर जो है यह कलेक्टर जो है मैं अधिकारियों से डायरेक्टली नहीं कलेक्ट कर पाया हूँ, ये जानकारी है। लेकिन हमारे सर जो आए हैं उन्होंने इस टॉपिक पर पहले से भी video बना दिया हुआ है, उनके माध्यम से हमको पता चला हुआ है। लेकिन मैं आप लोगों को जो भी इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ यह बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सत्य है। मैंने इसका जो है कन्फर्मेशन भी किया हुआ है, फिर उसके बाद जो है मैं यह video आप लोगों के लिए बना रहा हूँ। यह जो जानकारी दे रहा हूँ बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सत्य है। अभी तक इसके बारे में कोई ऑफिशियल नोटिस नहीं जारी किया गया है, बट जल्द ही आप लोगों को जो है इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर जो है इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा। लेकिन मैं उससे पहले ही आप लोगों के लिए ये जो है इसे आप लोग चाहे खुशखबरी कह सकते हैं या फिर जो है दुखद कह सकते हैं, क्योंकि जिन लोगों के लिए जो है एग्जाम की जो है तैयारी कर चुके हैं, फिजिकल की तैयारी कर चुके हैं, उनके लिए तो यह जो है दुखद समाचार है। लेकिन जिन लोगों को लगता है नहीं अभी हमारा तैयारी भी बाकी है, कुछ दिन का और समय मिल जाए तो मैं तैयारी कर लूँगा, तो उनके लिए यहाँ पर यह खुशखबरी साबित हो सकता है। ठीक है, अब बात करते हैं आप लोगों की एग्जाम डेट कब तक चेंज हुआ है। ठीक है, चूँकि अभी तक आप लोगों का जो है बीस दिसंबर को आप लोगों का एग्जाम होने वाला था, लेकिन अब यह जो है डेट चेंज हो चुका है। यह आप लोगों का एग्ज़ाम जो है तीन मंथ के लिए टला हुआ है। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों का एग्ज़ाम जो है तीन मंथ के लिए टला हुआ है। अब आप लोगों का एग्ज़ाम लगभग जो है मान के चलिए डेट अभी क्लियर नहीं हुआ है किस डेट को एग्ज़ाम होने वाला है, लेकिन यहाँ पर जो है लगभग में यहाँ पर आप मान चलिए तीन मंथ से आप लोग जाइए, मान लीजिए कि आप लोग बीस जो है मार्च को आप लोगों का एग्ज़ाम होने वाला है। ठीक है, या डेट थोड़ा चेंज भी हो सकता है, इक्कीस भी हो सकता है, बाईस भी हो सकता है, लेकिन ये कन्फर्म है कि आप लोगों का जो है मार्च मंथ में ही आप लोगों के जो है एग्ज़ाम होने वाले हैं। ठीक है, अब बात करते हैं आप लोगों के बहुत सारे सवाल यह उठ रहा होगा कि हमारा पीटी और पीएसटी का Admit card kab aayega, तो मैं यह भी क्लियर कर देना चाहता हूँ है मैंने आप लोग पिछली video में भी जो डायरेक्टली मैंने जो है CRPF जो है हेडक्वार्टर पर ऑफिस में यहाँ पर बात किया हुआ था और वहाँ पर मैंने उसका ऑडियो रिकॉर्डिंग भी आप लोगों को सुनाया हुआ था। उन्होंने जो है बताया हुआ है कि नवंबर मंथ में आप लोगों का Admit card आएगा। ठीक है, तो यह जो है आप लोगों का डेट यही रहने वाला, नवंबर मंथ में ही आएगा। लेकिन यदि आप लोग यह पूछते हैं कि नवंबर मंथ में किस डेट को आएगा, तो इसके बारे में अभी जो है CRPF तरफ से कोई भी जानकारी नहीं दी गई है कि किस डेट को आएगा। ठीक है, हो सकता है आप लोगों का लास्ट नवंबर में भी आ सकता है, यह मध्यम नवंबर में भी आ सकता है, फर्स्ट नवंबर को भी आ सकता है यह, लेकिन ये क्लियर नहीं है कि आप लोगों का एग्ज़ाम कब होने वाला है। ठीक है, एग्ज़ाम सॉरी एग्ज़ाम तो आप लोगों का फिलहाल जो है यह मार्च में होगा, लेकिन जो है किस डेट को आप लोगों का जो है पीटी पीएसटी का Admit card आएगा ये अभी क्लियर नहीं हो पा रहा है, ठीक है। जैसे ही कोई न्यू अपडेट आती है, फिलहाल आप लोगों को लगभग 10-15 दिन के अंदर ही जो है आप लोगों का एग्जाम का नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा कि आप लोगों का मार्च मंथ में एग्जाम होने वाला है। और उसी के साथ साथ जो है Admit card भी आप लोगों का जो है नवंबर मंथ में ही आएगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ ये जानकारी आप लोगों को काफ़ी इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। यदि आप लोगों को लगाता है कि नहीं आपको यहाँ पर जो है बहुत सही जानकारी दी जाती है, तो मैं आप लोगों से एक चीज़ की रिक्वेस्ट करूँगा है कि आप लोग इस video को जितना ज़्यादा से ज़्यादा शेयर हो सकता है उतना ज़्यादा शेयर कर दीजिए, क्योंकि काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट जो कि गलत हाथों में पड़ जा रहे हैं, वहाँ पर उनको गलत इन्फॉर्मेशन दिया जा रहा है। तो आप लोग इस video को इतना शेयर कीजिए है ताकि यहाँ पर आप लोगों को जो भी इन्फॉर्मेशन मिल सके काफ़ी अच्छी इन्फॉर्मेशन मिल सके, ठीक है। मैं चाहता हूं कि आप लोगों को कोई गलत इन्फॉर्मेशन ना मिले, बिल्कुल सही जानकारी आप लोगों को दी जाए। इसीलिए आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूं इस video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि कोई भी जो है बच्चा या फिर कोई भी स्टूडेंट हो वो गलत जानकारी से बच जाए, ठीक है। यदि आप लोगों को कोई सवाल है तो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं उसका सवालों का आंसर जो है हमेशा आप लोगों का देता रहता हूँ और आज भी आप लोगों के सवालों का आंसर जरूर दूंगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स हम लोग ऐसे ही नई जानकारी के साथ नई video मिलेंगे, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।